नमस्कार, Anjali Ki Rasoi में आपका स्वागत है। लड्डू का नाम आते ही हमें याद आ ही जाते हैं boondi ke laddu. ऐसे लड्डू किसी भी त्यौहार या किसी भी शुभ कार्य में लड्डू हमें चाहिए ही होते हैं। आइए शुरू करते हैं हम बूंदी का लड्डू बनाना, जो आज हम पोलोथीन के हेल्प से लड्डू बनाएंगे। कोई झारा इसमें नहीं चाहिए, एक अलग ही तरीके से हम इस लड्डू को बनाएंगे। आप पूरी वीडियो को देखिए, फुल वीडियो देखिए। हमने एक कटोरी में छोटी कटोरी से बेसन ले लिया है। अब बेसन को अच्छी तरह थोड़ी थोड़ी पानी डाल के हम घोलेंगे। और इधर एक कटोरी चीनी और बेसन घोलने के लिए पानी और एक पिंच फूड कलर। अब बेसन में फूड कलर डालेंगे, थोड़ी थोड़ी पानी डाल के घोलेंगे इसको, ना तो बेसन के लम्स हटाने में हमें दिक्कत होगी। आप देख रहे हैं पोलोथीन के हेल्प से हम boondi ke laddu बनाएंगे। घोल मेरा इस तरह का पतला रहना चाहिए। सारे घोल को तैयार कर लिए हैं। अब सारे घोल को पोलोथीन में रख लेंगे और इसको अच्छे से पैक करेंगे। पोलोथीन को अच्छे से पैक करेंगे। आप देख रहे हैं कितनी अच्छी गोल गोल बूंदी मेरी बन रही है। बहुत ही आसानी से बूंदी बन जाती है। इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकें, नहीं तो बूंदी छोटे आकार के हैं, जल्दी ही जल जाएंगे।
आप देख रहे हैं कितना अच्छा बूंदी बनकर मेरा तैयार हो गया है। सारे बूंदी को हम इसी तरह से छान लेंगे। हाथ को ऊपर रख के ही डालेंगे, हाथ जलने का डर है। हाथ को थोड़ा तेल से ऊपर ही रखेंगे। आप देख रहे हैं कितना अच्छा बूंदी बनकर तैयार हुआ है मेरा। बूंदी को पेपर ऊपर रख सकते हैं आप एक्स्ट्रा तेल निकालने के लिए इसका। अब इधर सीरा हम बना लिए हैं। एक कटोरी पानी में आधी कटोरी, एक कटोरी चीनी में आधी कटोरी पानी डालेंगे और उसको 10 मिनट तक चीनी घुलने के बाद खौलाएंगे। अब चिपचिपा होने पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और फिर बूंदी को उसमें डाल के
कहाँ जा रहा है बाबू?
अच्छी तरह से पका लेंगे।
बाय, चलो हम आ रहे हैं, ठीक है, 1 मिनट में।
बूंदी मेरा अच्छी तरह से पक गया है। आप देख रहे हैं कितना जूसी बूंदी बना है। वीडियो मेरी पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।
तुम देखा ठीक है, मैं डंडा ला के निकाल के
अब इसमें खरबूजे का बीज ले लिए हैं, डाल लेंगे और 2 चम्मच घी डाल लेंगे
तू क्यों आया, तू क्यों आया? जाओ तुम, जाओ तुम, जाओ।
और लड्डू को गोला गोला शेप देकर बना लेंगे। लड्डू बहुत ही आसानी से बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लड्डू बनकर तैयार होता है।
नहीं नहीं, तुम देख रहा।
आप भी इसी तरह से लड्डू को बनाइए, बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। धन्यवाद। Watch my video.